तो साथियों, कैसे हैं आप सभी? India News Point पर आपका एक बार फिर से स्वागत है और इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस प्रकार से जो है ना हमने अपने चैनल के ऊपर आपको पूरा जो है चुनाव दिखाया और ये चुनाव किस प्रकार से रोमांचक रहा। खास तौर पर इसमें कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पर बताने का प्रयास करूँगा कि यहाँ जो है सबसे पहले तो chaidharydharmbir जी को टिकट दे दी गई। सबसे पहले चुनाव वहीं से शुरू होता है, ये मान के चलिए आप कि bjp ने भी chaidharydharmbir जी को टिकट दे दी, लेकिन congress में टिकट का असमंजस चलता रहा। फिर उसके पश्चात क्या हुआ कि जेजेपी में आ गए raobahadursingh जी congress को छोड़कर, क्योंकि उनको लगा कि उनको टिकट जो है नहीं मिलने वाली है। इस वजह से वो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने वहाँ से छोड़ के और फिर वो आ गए जेजेपी के अंदर। दूसरी बात ये रही। तीसरा ये रहा कि chaidharydharmbir जी का थोड़ा सा एक विरोध रहा सीमा गांव के अंदर, और उस विरोध के लिए हम गए भी वहाँ पर। वहाँ लोग कह रहे थे कि खून दे सकते हैं, वोट नहीं। गांव ने सांसद प्रत्याशी का विरोध किया, लेकिन उन्होंने ये भी कहा फिर कि हम सांसद को नहीं दे रहे वोट, हम मोदी को दे रहे हैं, हम भी वैसे तो वोट जो है bjp को देंगे। तो लोगों का कुछ इस तरह का भी सेक्शन था। और हमने सर्वे किए, बहुत सारे सर्वे किए, जिस सारे सर्वे किए उसमें काफ़ी सर्वे ऐसे रहे जिसमें लोगों ने बताया कि भाई हम आ, किस प्रकार से अपने जो नेता हैं उनको वोट डालेंगे। और हमने इसमें कुछ इंटरव्यूज़ भी करे, जैसे chaidharydharmbir जी का हमने इंटरव्यू भी किया यहाँ पर, और लोगों ने मोदी को भगवान भी बताया। और उसके साथ हमने कुछ सोशल खबरें, कुछ इस तरह की खबरें भी हमने डाली, जैसे ये खबर है या फिर नांगल बाईपास मन जो शुरू हो गया और इस तरह की चीज़ें। अच्छा, आ, चारों तरफ फोर लेन बाईपास बनवा दूंगा, निवर्तमान सांसद chaidharydharmbir Singh ji, इन्होंने अपने भाषण में कहा कि बहुत सारे सड़क जो है ना अभी भी बन रहे हैं और आगे भी हम बनवाएंगे। साथ में अभय सिंह छेड़ मत कर, प्रोफेसर रामविलास शर्मा का रैली में जो सब्जी मंडी में रैली हुई थी उसमें भाषण था, तो उन्होंने कुछ इस प्रकार से मतलब भाषण दिया कि लोग उनको सुना, लोगों ने सुना और ये वायरल ताई काफ़ी वायरल रही। खास तौर पे जैसे हमने इनका जो सर्वे का रिपोर्ट लगाई तो इसमें काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी आए, जैसे एक लाख अस्सी हज़ार लोग इसको देख गए और इनकी जो एक शॉर्ट्स है उस शॉर्ट्स के ऊपर तो आठ लाख से भी ज़्यादा व्यूज़ आए। तो काफ़ी प्यार दिया आप लोगों ने भी। और फिर raodansingh जी को टिकट मिल गई। जैसे इनको टिकट मिली तो फिर हमने इनसे भी बातचीत करनी शुरू करी और हमने इनका एक व्यक्तिगत इंटरव्यू भी यहाँ पर किया, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। टिकट मिली, ये जो टिकट थी इस टिकट ने थोड़ा सा चुनाव को ना गर्मजोशी, चुनाव में गर्मजोशी ला दी, बिल्कुल माहौल गर्म कर दिया। और सर्वे तो हम करते ही रहे साथ साथ में। और फिर उसके बाद है ना ऑफिसेज की ओपनिंग होना शुरू हो गई, कभी कहीं की ऑफिस की ओपनिंग, कभी कहीं की। जैसे bhiwani में raodansingh जी के समर्थन में उमड़ा हुजूम, इसमें क्या था कि कार्यकर्ता सम्मेलन भी था और इनके ऑफिस की ओपनिंग भी थी, तो हम यहाँ पर पहुँचे। और ऐसे ही आ, हम फिर charkhidadri में chaidharydharmbir जी की एक पूर्व सीएम खट्टर की रैली जो थी, उस रैली के अंदर पहुँचे हम लोग और वहाँ का हमने पूरा कवरेज किया, हमने आपको लाइव भी दिखाया प्रोग्राम पूरा, आप हमारे लाइव के सेक्शन में देख सकते हैं। और महेंद्रगढ़ के बड़े गाँव में फिर राव अक्षत जी का मतलब प्रोग्राम दिखाया, यानी जनसभाएं हमने आपको दिखाई। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे तो लोकसभा प्रत्याशी राव बहादुर सिंह जेजेपी पार्टी छोड़ रहे हैं। एक अफवाह फैल गई कि राव बहादुर सिंह जी जो है ना, वो जैसे ही रावदान सिंह जी को टिकट मिली तो रावदान सिंह जी को टिकट मिलते ही एक अफवाह फैल गई कि आ, शायद अब राव बहादुर सिंह जी जो है ना जेजेपी छोड़ रहे हैं और लोगों ने डूबती जहाज भी बोलना शुरू कर दिया जेजेपी को। क्यों? क्योंकि इधर से जैसे इनका एक उद्देश्य था कि आ, मैं एक यादव कैंडिडेट हूँ, हालांकि हमें जाति पर नहीं जाना चाहिए, लेकिन चुनाव पर आजकल जाति का मैंने बहुत कुछ देखा कि जाति किस प्रकार से इम्पैक्ट डाल रही थी। तो ये सोच रहे थे राव बहादुर जी कि मैं यादव कैंडिडेट हूँ, उधर से चौधरी धर्मवीर जी को टिकट मिलेगी और साथ में श्रुति चौधरी को टिकट मिलेगी, तो इस वजह से ये जो मुकाबला है चौधरी और चौधरियों के बीच में हो जाएगा उधर, और मैं इस क्षेत्र से यादव बाहुल्य होने की वजह से यहाँ से सीट निकाल ले जाऊँगा। और जेजेपी में जाने का उद्देश्य ये था कि कुछ जाट भी इनके फेवर में आ जाएंगे चरखी दादरी और भिवानी के साइड से, तो ये राव बहादुर सिंह जी सोच रहे थे। एक और बात ये सोच रहे थे, क्षेत्रवाद का नारा भी इनका था कि आ, हमेशा उधर से ही बनते हैं, तो जब श्रुति चौधरी और चौधरी धर्मवीर जी आपस में लड़ेंगे तो उस समय हम क्षेत्रवाद का भी नारा देंगे कि भाई इस तरफ वाले कैंडिडेट को जिताया जाए, महेंद्रगढ़ के कैंडिडेट को जिताया जाए। और बाकी आप जानते हैं कि ये राजस्थान सोली से हैं और हमने इनका इंटरव्यू भी करा और इनका एक महत्वपूर्ण योगदान है यदुवंशी स्कूल्स के ग्रुप जो है इनका है, और उन्होंने काफ़ी मतलब अच्छे तरीके से इस स्कूल को जैसे महेंद्रगढ़ से शुरुआत की और फिर काफ़ी जगह पर इनको इन्होंने वो स्कूल शुरू किए। तो शिक्षा हब बनाने में महेंद्रगढ़ में इनका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है अपने आप में। और इसी चीज़ को ये कैश भी कर रहे थे इसके अंदर कि भाई मुझे माया स्कूल सब लोग जानते भी हैं तो मेरे पास आ भी जाएंगे। एक बार इन्होंने 2014 में भी चुनाव लड़ा था, उस समय भी इनके काफ़ी अच्छे वोट आए थे। इवन चौधरी धर्मवीर जी के बाद शायद यही थे जिनके पास अच्छे वोट बैंक था, मतलब ये सेकंड नंबर के कैंडिडेट यही थे। इसी वजह से इनको लगता था कि ये सीट मैं आसानी से निकाल सकता हूँ। हालांकि उसके बाद काफ़ी चर्चाएं रही, ये दिल्ली चले गए, फिर वहाँ से सुनने को मिला कि जेजेपी में ही चुनाव लड़ेंगे, ऐसी कुछ बातें रहीं। वो अफवाहें थी या फिर बातचीत थी वो आप जाने, आपका काम है, आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या-क्या उस समय बातचीत हो रही थी। और हम तो बस जैसे इनसे फिर चुनावी चर्चा की, ऐसे आम आदमी पार्टी के ऑफिस में जाके चुनावी चर्चा की, फिर दोंगड़ा हीर में जनसभा दिखा दी हमने आपको और सर्वे दिखा दिया, फिर चौधरी धर्मवीर जी का जो कोई प्रोग्राम था शहर के अंदर वो दिखा दिया, उनके ऑफिस की ओपनिंग हो गई, नारनौल में रावदान सिंह जी के ऑफिस की ओपनिंग हो गई, महेंद्रगढ़ में चौधरी धर्मवीर सिंह जी के नाम से हुआ हवन, तो यहाँ पर ऑफिस ओपनिंग हो गई थी, और नांगल चौधरी में रावदान सिंह का जोरदार स्वागत, फिर यहाँ रोड शो वगैरह हुआ, और सीएल फार्म में नामांकन रैली, हाँ फिर नामांकन रैली हुई, और दोनों ही थोक ने है ना रामा नामांकन रैली करी, रावदान सिंह जी ने भी और रावदान सिंह जी ने भी। तो रावदान सिंह जी की जो रैली थी वो नामांकन रैली नारनौल में हुई और नारनौल में ही chaidharydharmbir जी की हुई। एक सवाल यहाँ पर उठता है कि अब की बार नामांकन यहाँ पर क्यों भरे गए? तो खास तौर पर यह है कि जैसा कि मेरी नॉलेज में है कि पहले जब भी महेंद्रगढ़ भिवानी जो सीट थी, इस सीट को भिवानी महेंद्रगढ़ बोल देते थे और इसलिए बोलते थे क्योंकि भिवानी में ही चरखी दादरी होता था और उनके पास ज़्यादा विधानसभाएं थी। कुछ इस प्रकार से अब की बार शायद I am not sure, लेकिन जो मैंने सुना और सीखा उसका बता रहा हूँ कि अब की बार जैसे ऐसा कहा गया कि नारनौल के अंदर इसलिए नामांकन हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर विधानसभाएं चार हैं, चरखी दादरी में जैसे कम है और इसमें भिवानी में भी कम है, तो इस वजह से जो है ना नामांकन जो है वो नारनौल में हुए कि जहाँ पर ज़्यादा वोटर्स हैं, ज़्यादा विधानसभा हैं, उस ज़िले के अंदर जो है ना ज़िले के हेडक्वार्टर में फॉर्म ये जो नामांकन भरा जाएगा, इसी वजह से नामांकन जो है यहाँ पर भरा गया। इस समय एक और घटना हुई कि नामांकन रैली के अंदर जो है ना chaidharydharmbir जी के समर्थन में या साथ में आप कह सकते हैं राव इंद्रजीत जी नहीं आए, तो इस वजह से थोड़ा सा एक मैसेज अलग तरीके से गया कि शायद राव इंद्रजीत जी, क्यों-, क्योंकि राव इंद्रजीत जी उस दिन बुलाए गए थे स्पेशल नामांकन के लिए और उस दिन वो पहुंचे नहीं, नहीं पहुंचे तो मैसेज कुछ अलग ही प्रकार से गया और जब अलग ही प्रकार से मैसेज गया तो इनकी मजबूरी होगी कि फिर से उनको बुलाया जाए, तो बाद में इन्होंने बुलाया भी, वो भी आपको दिखाएंगे। chaidharydharmbir Singh ji को जो है ना हमने नामांकन रैली में दिखाया, इनकी नामांकन रैली रावदान सिंह जी की भी दिखाई, चुनावी सभाएं भी दिखाई और रैली के बाद कार्यकर्ता क्या बोले वो सब भी दिखाया। एक सबसे बड़ी बात किरण चौधरी और रावदान सिंह जी की भी रही यहाँ पर खास तौर पे, क्योंकि जैसे ही टिकट रावदान सिंह जी को दी गई तो वो टिकट किरण चौधरी जी की सुपुत्री श्रुति चौधरी की काट कर दी गई। श्रुति चौधरी जी ने 2009 में चुनाव लड़े, 2009 से 2014 तक वो सांसद भी रही महेंद्रगढ़ भिवानी सीट से, लेकिन 2014 से 19 और 19 से जो 24 का जो चुनाव था, 14 और 19 का जो चुनाव था, इसके अंदर उन्हों-, उन्हें हार का सामना करना पड़ा। इस वजह से अब की बार जो है, अ, ऊपर के जो कांग्रेस मतलब जो, अ, उन्होंने सोचा कि भाई ये बात बनेगी नहीं, तो इस वजह से हम रावदान सिंह जी को टिकट देते हैं। उन्होंने रावदान सिंह जी को टिकट दे दी। टिकट देने के बाद एक अलग ही माहौल बन गया। जो किरण चौधरी के जो समर्थक थे, श्रुति चौधरी के जो समर्थक थे, ये जो परिवार है, जैसा कि आप जानते हैं चौधरी बंसीलाल जी का परिवार है, तो चौधरी बंसीलाल जी के इस परिवार के अंदर जैसे एक, एक आशा थी कि भाई ये टिकट हमें मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और नहीं होने की वजह से कुछ नाराजगियां चलती रही। टिकट मिले कुछ दिन हो गए, उसके पश्चात तोशाम के अंदर हम खुद तोशाम के अंदर गए और तोशाम से हमने पूरी कवरेज आपको दिखाई। उसमें हमने ये दिखाई कि किस प्रकार से किरण चौधरी, श्रुति चौधरी वहाँ पर पहुंची हवन वगैरह में, और किरण चौधरी ने जो है ना, अ, भाषण भी दिया और वो सब आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं।
और यहाँ पर वो आई, काफ़ी भीड़ भड़ाका था उस दिन में, मतलब उसके बारे में क्या ही चर्चा करूँ, बहुत भयंकर भीड़ थी वहाँ पर, क्योंकि दोनों के समर्थक जो थे वो साथ में थे। और किरण चौधरी जी के ऊपर शुरू से लेकर लास्ट तक समर्थन के जो है ना आरोप लगते रहे कि शायद समर्थन देना नहीं चाहते, क्योंकि उन्होंने जैसे टिकट नहीं मिली तो एक कार्यकर्ता सम्मेलन किया, और जब कार्यकर्ता सम्मेलन किया तो उस कार्यकर्ता सम्मेलन के अंदर उन्होंने कहा कि हमें है ना, जिस प्रकार से रावदान सिंह जी ने हमारा चुनाव में साथ दिया था उसी प्रकार से हम देंगे। तो वो जब हार गए थे तो इसका मतलब हो सकता है कि यहाँ पर भी हराने की बात कही जा रही हो, कुछ इस प्रकार की आशाएं उस समय लगाई जा रही थी, मतलब उस समय ऐसा सोचा जा रहा था लोगों के माध्यम से कि शायद वो समर्थन नहीं करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आई तो यहाँ पर भी कुछ उनका जो भाषण था वो कुछ इशारों इशारों में ही भाषण था, हम खुद वहाँ पर मौजूद थे, हमने देखा था। और उसके पश्चात जो है यहाँ पर हमने डिबेट करवाने का प्रयास भी किया। बीच में हम सरकारी स्कूल को भी लेकर आए कि चुनाव छोड़ो भाई, सरकारी स्कूल देखो, ये देखो bjp की और congress वालों की हमने डिबेट भी करवाई। और यहाँ पर हमने रोड शो जो है वो भी दिखाई। भिवानी का ये रोड शो था और काफ़ी लंबा चौड़ा रोड शो था। और फिर जैसे कुछ जनसभाएं भी हमने आपको दिखाई। खातीवास में chaidharydharmbir जी, चौधरी धर्मवीर सिंह के प्रोग्राम में, बेरी में क्या बोले लोग, धोलेड़ा में क्या हुआ, रामविलास शर्मा जी का भी मतलब भाषण हमने इसमें लगाया। और ऐसे ही करके अंजना ओम कश्यप, हाँ ये एक विशेष बात है कि अंजना ओम कश्यप यहाँ पर आई। उस दिन जो महेंद्रगढ़ के लोगों ने जो परिचय दिया, अब वो मतलब क्या कहें, हम इस बात को मानते हैं कि हो सकता है इनका किसी तरफ कोई इन्फ्लुएंस हो और लोग इस बात को मान भी ले, लेकिन जिस प्रकार से कोई बाहर से कुछ इस तरह के एंकर्स आते हैं या कोई ऐसी चीज़ आती है तो राष्ट्रीय पटल के ऊपर अगर कोई बात जाती है तो कुछ इस तरह का बर्ताव तो नहीं होना चाहिए था। अगर कुछ शिकायत है तो आप सीधा शिकायत कर सकते थे, ऑन कैमरा भी कर सकते थे। और कोई भी व्यक्ति जब आता है, मतलब हमारे गांव में बहुत अच्छी चीज़ देखी मैंने एक, कि हमारे गांव के अंदर हमने ये देखा कि चाहे वोटर थे या नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने क्या किया कि जो भी वोट मांगने आया उसका मान सम्मान किया, चबूतरे पर मान सम्मान किया, गांव के बीच में मान सम्मान किया, मालाएं पहनाकर मान सम्मान किया, उनको माइक पर मतलब कि उन्होंने बोला और उनका स्वागत किया, मान सम्मान किया। मतलब एक, एक होता है ना, उन्होंने ये कहा कि भाई कोई भी आए हम तो सबका सम्मान करेंगे, तो सम्मान था। लेकिन यहाँ पर जो है अंजना ओम कश्यप के साथ बुरा हुआ और अ, ये बाद में बहुत सारी महिलाओं ने ये भी कहा भी कि ये भी किसी की बहन बेटी थी और इस तरह से बर्ताव लोगों को नहीं करना चाहिए था। और वहाँ पर भी हम मौजूद थे, अगर वहाँ पर जो है पुलिस नहीं होती तो कुछ भी हो सकता था वहाँ पर। और मतलब ये एक अलग इंसिडेंट था जो कभी नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं ये हमें राष्ट्रीय पटल पर बदनाम करती हैं, तो ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं होनी चाहिए। इसमें एक ही तरफ के लोग रावदान सिंह जी जिंदाबाद, रावदान सिंह जी जिंदाबाद, फिर दूसरे तरफ के लोग भाई मो-, नरेंद्र मोदी जी मा-, जी, जिंदाबाद जिंदाबाद। लेकिन जैसे कुछ लोगों ने इन पर गोदी मीडिया के आरोप लगाए कि ये गोदी मीडिया है, लेकिन वहाँ पर गोदी मीडिया के नारे कम लगे, रावदान सिंह जी जिंदाबाद के नारे ज़्यादा लगे। इससे मैसेज क्या गया? इससे मैसेज ये गया कि रावदान सिंह जी के लोगों ने इनको भगा दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए, क्यों? क्योंकि इससे रावदान सिंह जी की इमेज खराब हुई। अगर इनकी इमेज खराब करनी थी तो गोदी मीडिया के नारे ज़्यादा लगने चाहिए थे, और वो ऐसा नहीं हुआ। तो मतलब विरोध भी ढंग से नहीं हुआ, विरोध ढंग से करना नहीं आया, विरोध कर भी दिया और नुकसान भी कर लिया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। ये घटनाएं रही थी, आप इसके बारे में कुछ भी कह सकते हैं। तो दो चार आदमी तो मेरे को गाली बक देंगे, लेकिन कोई बात नहीं, अब क्या करें, काम तो करना है। हम तो देखो, अगर आप देखेंगे तो ये ये देखो, ये आप देखो, यहाँ पर अगर हमने आपको खबर इधर दिखाई है एक चौधरी धर्मवीर सिंह के प्रोग्राम में, तो यहाँ धोलेड़ा में रावदान सिंह, तो यहाँ रामविलास शर्मा जी, तो यहाँ कहीं ना कहीं जैसे रावदान सिंह जी, ये फिर रावदान सिंह जी खबर है। तो हम तो बैलेंस करके चल रहे हैं, लेकिन फिर भी लोग कुछ तो कहेंगे ही, लोगों का काम है कहना। और यहाँ पर ये चीज़ें हुई, ख़ास तौर पे सीमा में का जिस जगह चौधरी धर्मवीर जी का विरोध हुआ था वहाँ पर भी रावदान सिंह जी पहुँचे, और यहाँ नारनौल में चौधरी धर्मवीर जी। हाँ, ये एक विशेष बात थी कि दोनों जो नेता हैं चौधरी धर्मवीर जी और रावदान सिंह जी, इन दोनों के सुपुत्र जो हैं अक्षत राव और मोहित चौधरी, मोहित चौधरी चौधरी धर्मवीर जी के बेटे, तो उनका हमने नारनौल में इंटरव्यू किया, और ऐसे ही अक्षत राव का हमने किसी अलग जगह पर इंटरव्यू किया। मांडोला में रावदान सिंह के बेटे अक्षत राव का जोरदार स्वागत हुआ। ऐसे ही आ, फिर मोदी फैक्टर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसकी हमने कवरेज की, और साथ में फिर एक वो लम्हा आया, वो एक दिन आया जिस दिन कुछ बदला। ये जो सारी खबरें आप देख रहे हैं, ये एक चार जगह अलग अलग जगह प्रोग्राम है राव इंद्रजीत जी के, और चारों जगह पर जो है जो प्रोग्राम है इनका जोरदार भाषण भी रहा। राव इंद्रजीत जी जो नारनौल की नामांकन रैली में नहीं आए थे वो यहाँ पर आए। पूरा चुनावी रिकैप मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आने के पश्चात इन्होंने खुले शब्दों में बहुत सारी बातें कही, जैसे भाई विपक्ष कह रहा है कि रावदान सिंह जी को जिताओ और हुड्डा साहब जी हम बनेंगे। इन्होंने कहा कि उनको बनने देंगे तभी बनेंगे ना, अभी तो लोकसभा का चुनाव है। इससे मतलब आप इनका जो भाषण आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, मतलब ये खुलकर बोले, इन्होंने खुलकर जो है ना समर्थन दिया चौधरी धर्मवीर जी को अटेली मंडी के अंदर। इससे पहले अटेली की जो हवाएं थी वो रावदान सिंह जी के फेवर में थी। ऐसा लग रहा था कि अटेली जो है मतलब रावदान सिंह के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा और ये वहाँ से जीतेंगे। लेकिन जैसे ही राव इंद्रजीत जी आए तो काफ़ी कुछ फ़र्क पड़ा। आप क्या सोचते हैं वो बताएं, ये मेरा एक छोटा सा आकलन था। अच्छा, इसके बाद जैसे हम कभी सब्जी मंडी में रावदान सिंह जी के सुपुत्र से बात कर रहे थे, कभी चरखी दादरी में बात कर रहे थे, कभी गांव जोरासी में चौधरी धर्मवीर जी से बात कर रहे थे, तो कभी सर्वे कर रहे थे कि कौन जीतेगा।
महेंद्रगढ़ के किसी बड़े गांव में। इसमें एक और चीज़ देखने को मिली कि यहाँ पर चांदी का मुकुट पहनाया गया राव अक्षत को। ऐसे ही चीज़ें हुई, कुछ अलग अलग चीज़ें हुई। जैसे एक और चीज़ हुई थी, नायन गांव के अंदर घोड़ी पर बैठा के लेके गए, जैसे घोड़ी की तस्वीर है, साथ में इनको 36 मीटर की पगड़ी जो है ना पहनाई गई। तो कुछ इस तरह की चीज़ें भी लोगों ने करी अपने जो नेता हैं उनको आ, मतलब उनका सम्मान करने के लिए। और ऐसे ही चौधरी धर्मवीर जी बेटे जो हैं वो भी धर्मवीर जी के बेटे थे, उनसे भी हमने बातचीत करी। गांव छीलरो में यानी निजामपुर साइड में, यहाँ नारनौल में अलका लांबा भी पहुंची, जो महिला राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष हैं, वो भी यहाँ पर पहुंची और उन्होंने भी प्रचार किया रावदान सिंह जी के फेवर में। यहाँ पर इन्होंने सचिन पायलट को बुलाया। सचिन पायलट जो आए तो इन्होंने कुछ गुज्जर्स के जो है ना वोट पर इम्पैक्ट डाला नांगल चौधरी के अंदर। फिर नांगल चौधरी में bjp का एक रोड शो था, सेम डे था ये, तो यहाँ पर भी हमने कवरेज की। और नांगलेश्वरी में रावदान सिंह जी पहुंचे, इनका मतलब पूरा भाषण और पूरा प्रोग्राम आप यहाँ पर देख सकते हैं। फिर bjp ने अपनी पूरी फील्डिंग बढ़ा दी कि कहीं पर जैसे ये लोग सचिन पायलट, अलका लांबा इन सबको लेकर आ रहे थे ना, तो इन्होंने क्या करा कि इन्होंने भी अपनी तरफ से शुरू कर दिया। इन्होंने राविंद्र जीत लिया ये, इन्होंने सीएम की रैली कर दी, पूर्व सीएम की खट्टर की रैली चरखी दादरी में कर दी, साथ में पीएम की रैली भी इन्होंने निर्धारित कर दी। और फिर वहाँ पर तैयारियाँ शुरू हुई, तो हम जहाँ पर पीएम की रैली हुई वहाँ पर हम गए और वहाँ की कवरेज हमने दिखाई। गाँव मालड़ा जो बहुत महत्वपूर्ण गाँव था, वहाँ पर भी ये गए। अनुश्री जो रावदान सिंह जी की बेटी हैं, रावदान सिंह जी की जो बेटी हैं, वो भी चुनाव में वोट मांगते हुए दिखाई पड़ी, तो हमने ये खबर उनकी चलाई और इन्होंने इसमें भाषण भी दिया और इंटरव्यू भी हमारे साथ इन्होंने किया। और चरखी दादरी में राहुल गांधी जी की रैली हुई। चरखी दादरी में जो राहुल गांधी की रैली हुई उसमें गाड़ियों की काफ़ी बड़ी संख्या थी और इस वजह से भीड़ लग गई, जाम लग गया। हम लोग वहाँ तक पहुँच नहीं पाए, लेकिन हमने वहाँ पर जो लोग थे उन सभी से बातचीत करी और रैली को हमने फिर लाइव भी चलाया। तो वो भाषण भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं और ये पूरी कवरेज हमने यहाँ पर की थी। उसके बाद मैंने ये भी दिखाया कि किस प्रकार से नरेंद्र मोदी जी की जो है ना रैली की तैयारी होती है, क्योंकि ये बहुत सारे लोगों का सवाल था कि कितना बड़ा टेंट है ये सब। और फिर हमने इनकी रैली जो है ना पूरी लाइव भी चलाई और यहाँ पर तीन हेलीकॉप्टर के साथ ही आए थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। और फिर ये भी हमने दिखाया कि क्या फ़र्क पड़ेगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के यहाँ आने से। और फिर एक विशेष जो है ना, एक दिन पहले ही किरण चौधरी को लेकर रावदान सिंह जी बोले और इन्होंने कहा कि राहुल गांधी जी की जो एक क्लिप वायरल हुई थी राहुल गांधी जी की रैली में किरण चौधरी से बातचीत करते हुए इशारों से, उसके अंदर उन जो बातें हुई उसके लिए इन्होंने यहाँ पर रिप्लाई दिया। और लोगों ने कहा आएगा तो मोदी ही। और कहीं पर हमने रामविलास शर्मा जी का इंटरव्यू किया, सुबह हमने रावदान सिंह जी का इंटरव्यू किया और शाम को हमने जो इंटरव्यू करा वो करा रामविलास शर्मा जी का। इस प्रकार से हमने जो है ना चुनावी खबरें आपको दिखाई और राम राम सारा ने। और विशेष बात यह है कि फिर उसके बाद हमारी दूसरी खबरें अब शुरू हो गई, जैसे डेरोली जाट के हादसे की, उसके बाद लेफ्टिनेंट की। तो ये चुनावी पूरा रिकैप था। इसके अंदर धूप नहीं लग रही थी लोगों को, दोपहर में भी प्रोग्राम होते थे, हम स्वयं मतलब दोपहर में जाते थे, रोड शो वगैरह कवर करते थे, धूप नहीं लगती थी क्योंकि काम में बिजी रहते थे। ऐसे ही जो है ना ये जो उम्मीदवार थे ये लोग सुबह से शाम तक रात तक मतलब घूमते फिरते थे। इसमें कुछ भाषणों के अंदर विकास कार्यों की भी चर्चा होती थी। bjp कहती थी हमने सड़क बना दिए, और उधर जाते थे तो उधर कहते थे कि जी अग्निवीर योजना ये गलत ले आए, कांग्रेस वाले ये कहते थे। बोले इस तरह की भाषणबाजी भी चलती रहती थी। इन मुद्दों को भी हम डिस्कस करेंगे कि कांग्रेस ने क्या कहा, bjp ने क्या कहा, वो अगली किसी वीडियो के अंदर हम करेंगे। एग्जिट पोल भी बताएंगे और जीत हार के कारण भी आपको बताएंगे और इस प्रकार की खबरें और भी आपको लेकर आएंगे। चार जून जो है आपका एक महत्वपूर्ण दिन है, उस दिन कौन जीतेगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। महेंद्रगढ़ भिवानी सीट से आपको क्या लगता है कौन जीतने वाला है, chaidharydharmbir जी या फिर raodansingh जी? आप अपनी राय अवश्य दें, bjp या कांग्रेस कौन जीतेगा, देश में बनेगा कौन प्रधानमंत्री, ये भी अवश्य बताएं। बाकी हमारी चुनावी खबरें आपको कैसी लगी ये भी आप अवश्य कमेंट करके बताएं। India News Point को इतना प्यार देने के लिए दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।